और दोस्तों आप सभी लोगों का स्वागत है indiandiscovery 92 में। और आज भाई हम आए हुए हैं पंजाब के एक फार्म पर भाई। इस फार्म का नाम है TheVillagersRanch। और जो इलाका कौन सा पड़ता है भाई अपना?
हमारा गांव है जी विलेज मुल्लांपुर और हमारा डिस्ट्रिक्ट है Fatehgarh Sahib.
हम्म, Fatehgarh Sahib.
हाँ जी।
और फतेहगढ़ भाई साहिब में अभी हम आए हुए हैं और मेरे को लगता है कि भाई भी बाहर से आए हुए हैं ना, और भाई कुछ दिन बाद चले भी जाएंगे।
हाँ जी भाई जी।
मेरे को लग कुछ दिन बाद क्या दो तीन दिन में चले जाएंगे ना।
हाँ जी।
तो भाई कहाँ से आए हैं, क्या करते हैं, वो सारी डिटेल भाई हम आपको इस वीडियो के अंदर देने वाले हैं। और भाई के फार्म पे कितने घोड़ा घोड़ी हैं वो हम आपको भाई सब घोड़ा घोड़ी जो है पार्ट के रूप में भी दिखाने वाले हैं। तो भाई नमस्ते, कैसे हो आप?
नमस्ते प्रदीप जी, वेलकम आपका हमारे फार्म पे।
बिल्कुल थैंक यू। तो मैं चाहूँगा एक बार पहले सबसे पहले एक बार अपना नाम, फार्म का नाम और अपने फार्म पे कितने घोड़ा घोड़ी हैं और क्या लोकेशन है फार्म की, उसके बारे में बताएं ज़रा।
मेरा नाम Navrinder Pal Singh Lally है जी
हम्म,
और हमारे पास इस टाइम सोलह घोड़े हैं।
सोलह।
हाँ जी।
और अपने फार्म का क्या नाम है?
हमारे फार्म का नाम है जी TheVillagersRanch।
TheVillagersRanch।
हाँ जी।
तो TheVillagersRanch क्यों रखा, गांव में फार्म इसलिए?
गांव में रहते हैं जी, गांव के नाम से ही the village से Villagers Ranch कर दिया।
हाँ बिल्कुल।
हाँ जी।
बाकी लोकेशन क्या है, एग्जैक्ट लोकेशन?
आ, हमारा गांव है जी विलेज मुल्लांपुर, डिस्ट्रिक्ट Fatehgarh Sahib है।
मुल्लापुर। हम्म,
आ, हमारे से लुधियाना, चंडीगढ़, पटियाला, ये हम सब तीनों शहरों के सेंटर में ही है।
कितना किलोमीटर पड़ जाते हैं तीनों यहाँ से, आपके यहाँ से? पचास पचास किलोमीटर होंगे?
अप्रॉक्सीमेटली लुधियाना पचास है जी, पटियाला पचास है, चंडीगढ़ फोर्टी है।
हाँ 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 फोर्टी है।
हाँ जी।
तो सोलह में भाई साहब कितने, क्या यानी घोड़ियाँ हैं, कितने बच्चे हैं, क्या घोड़ा है?
हमारे पास ही सोलह में एक तो स्टालियन है मिर्जा, वो भी हमारा पुराना स्टालियन है, तकरीबन तेरह साल का घोड़ा हो गया अभी।
हम्म हम्म तेरह साल का।
हाँ जी, वो मिल्क टीथ एक साल का बच्चा लिया था हमने।
अच्छा, एक साल का बच्चा लिया था आपके फार्म पे ही अभी तक?
हाँ जी। हाँ जी। और हमारे पास छः घोड़ियाँ हैं जी, बड़ी मेयर छः घोड़ियाँ हैं, अभी नौ बच्चे हैं जी।
मेयर। नौ बच्चे हैं।
नौ जा हाँ जी, नौ बच्चे हैं।
तो अगर अपन बात करें लाली भाई, इस वीडियो के अंदर हम जो लोगों को घोड़ी दिखाने वाले हैं अभी, है ना, तो इस घोड़ी का क्या नाम है?
हाँ जी। इसका नाम है जी AR2।
AR2।
हाँ जी।
तो नाम जैसे लोग रख देते हैं कृष्णा, रेणुका, आपने AR2 का क्या मतलब है?
भाई साहब ऐसा है, ये घोड़ी हमने तकरीबन चार साल पहले परचेज़ की थी और इसके नंबर लगा हुआ है जी AR2।
हम्म AR2।
हाँ जी।
तो ये पता है किस फार्म की घोड़ी है?
नहीं जी, ये तो नहीं मेरे को पता कि AR2 नंबर किसने लगाया।
हाँ हाँ हम्म
अगर किसी भाई को आपके वीडियो के थ्रू बोलना चाहता हूँ, किसी को पता हो तो मेरे को ज़रूर बताना जी।
तो इस, इससे क्या भाई आपको भी पता लग जाएगा किस फार्म का है ना।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, किस फार्म की रजिस्टर्ड हुई है।
वैसे मेरे को लगता है ये साउथ वाउथ साइड का हो सकता है, ना?
हो सकता है जी, मेरे को भी इतना ही पता चला कि साउथ में किसी फार्म का ये रजिस्ट्रेशन है।
कोई नहीं, हमारे घोड़े वाले क्या है सीबीआई से ज़्यादा एक्टिव है, देखना आपको तुरंत फ़ोन करके बता देंगे कहाँ कहाँ नंबर है ना।
हाँ जी हाँ जी। हाँ जी हाँ जी।
बाकी अगर बात करें AR2 घोड़ी के बाप की तो बाप कौन है इसका?
इसका बाप है जी हंसराज बरखाना।
हंसराज बरखाना।
हाँ जी।
और माँ?
इसकी माँ के बारे में मेरे को नहीं पता जी।
अच्छा माँ के बारे में नहीं पता है।
हाँ जी हाँ जी।
और उम्र में?
उम्र इसकी तकरीबन बारह तेरह साल की घोड़ी होगी जी ये।
बारह तेरह साल की।
हाँ जी।
और हाइट में बात करें?
हाइट सिक्सटी फोर के अराउंड है जी।
सिक्सटी फोर।
हाँ जी।
और मार्किंग में?
मार्किंग सिंगल कलर है जी कुमेत।
कुमैत कलर की है।
हाँ जी।
तो आपके पास में कितने टाइम से है ये?
हमारे पास चार साल हो गए जी तकरीबन इसको।
चार साल हो गए।
हाँ जी।
तो आपने कहाँ से ली थी ये घोड़ी?
हमारे दोस्त ही हैं जी चंडीगढ़ में, हमने उनसे बाय की थी ये।
हम्म चंडीगढ़ से ही।
हाँ जी।
तो आपके पास में यानी कि जो घोड़ी आई तो आपने क्या देखा जिसकी वजह से आपने ये घोड़ी परचेज करी?
हाँ जी।
क्या खासियत है इस घोड़ी की?
सबसे पहले तो जी ये अपने पंजाब के दो तीन अच्छे ब्रीडर हैं जी, उनके पास ये घोड़ी रही है, तो मैंने उनसे भी कंफर्म किया, उन्होंने भी इसके बारे में बहुत अच्छा बताया कि अच्छी घोड़ी है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म, बिल्कुल।
और इसके बाद में हमारे पास इसने तीन बच्चे दे दिए अभी, और दो बच्चे प्रेजेंट में मेरे पास हैं, एक बच्चा मैंने सेल कर दिया था।
हम्म हम्म। तो अभी घोड़ी गब्बन है कि खाली है?
अ, अभी खाली है जी।
खाली है घोड़ी।
हाँ जी।
तो अगर हम जैसे बात करें कितने बच्चे पीछे दे के आई है?
पीछे भी इसने दो तीन बच्चे दिए हैं जी। मेरे दोस्त के पास एक बच्चा दिया है जी, दो तीन बच्चे इसने पहले, तकरीबन इसने छः से सात बच्चे तो दिए हैं।
किस किस से दिए उसके बारे में पता करा कुछ? पिछले बच्चे किस किस घोड़े से दे के आई है उसके बारे में पता करा कुछ?
अ, एक का पता है जी, सुप्रभात से दिया था।
अच्छा सुप्रभात से
हाँ जी, हमारे पास विजयराज से बच्चा दिया इसने, दिलबाग से बच्चा दिया रनिया, और देवराज रनिया से दिया।
विजयराज से। हाँ हाँ। देवराज रन यानी आपके पास में आने के बाद तीन बच्चे दे दिए।
तीन बच्चे हुए जी।
तो अभी कितने तीनों बच्चे आपके पास हैं कि?
नहीं भाई जी, एक बच्चा हमने सेल कर दिया था और दो बच्चे मेरे पास हैं अभी।
हम्म तो किसको दे दिया था आपने एक बच्चा?
वो भी हमारे जलंधर में फ्रेंड थे, उनको सेल कर दिया था।
कितनी उम्र में दे दिया था?
वो तकरीबन एक साल का बच्चा सेल कर दिया था।
एक साल का बच्चा।
हाँ जी हाँ जी।
तो अगर जैसे हम बात करें अभी जैसे घोड़ी के साथ में एक बच्ची घूम रही है ना उछल कूद करते हुए तो सबसे पहले हम इसकी बात करते हैं।
हाँ जी भाई जी। हाँ जी।
तो इस बच्ची का बाप कौन है और क्या नाम है इस बच्ची का?
ये बच्ची का नाम है जी कायनात।
कायनात।
हाँ जी, ये देवराज रनिया की बच्ची है जी, और तकरीबन दो महीने की बच्ची है जी।
देवराज रनिया की। दो महीने की।
हाँ जी।
अभी तो दूध ही पी रही है ना।
हाँ जी हाँ जी, अभी तो छोटी बच्ची है।
कितने महीने तक दूध पिलाते हो वैसे आप?
तकरीबन पाँच छः महीने घोड़ी के साथ ही रहेगी जी ये।
पाँच छः महीने।
हाँ जी।
तो पाँच छः महीने के बाद फिर अलग करते हो यानी बाकी मार्किंग में बात करें तो बच्ची की क्या मार्किंग है इसकी कायनात की?
फिर अलग करेंगे। हाँ जी। बच्ची की मार्किंग जी इसके पान है और एक पैर वाइट है पीछे वाला।
एक पैर सफ़ेद है।
हाँ जी।
तो भाई जैसे बच्ची है ये, है ना? तो बच्चियों की सर्दी में केयर करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि मेरे को लगता है कि पंजाब में इतनी ठंड पड़ती है, क्योंकि आदमी की घड़ी बन जाती है तो घोड़ा घोड़ियों का भी बेचारों का क्या हाल होता होगा।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
तो कैसे केयर करते हो?
भाई जी ऐसा हमारे फार्म में पहली बात तो हम कोई ज़्यादा बाहर से परचेज़ नहीं करते, तो हमारे जानवर भी फ्रेंडली हैं और हमारे जो स्टेबल हैं उनका साइज़ बहुत बड़ा है, पैंतीस बाय तेरह चौदह फीट एक स्टेबल का साइज़ है।
हम्म हम्म बिल्कुल। और आपके मेरा लगता है स्टेबल भी लंबे लंबे है ना, तो अगर कोई घोड़ा घोड़ी घूमना भी चाहे तो आराम से घूम सकता है।
लंबे हैं, हाँ जी। हाँ जी, तकरीबन पैंतीस फीट उनकी लंबाई है जी।
पैंतीस फीट। तो आपके ये पुराने बने हुए कि नए बनाए थे?
हाँ जी हाँ जी। नहीं, पुराने बने हुए हैं जी।
अच्छा, पुराने ही बने हुए।
हाँ जी हाँ।
कितना साल पुराने होंगे ये?
अ, ऐसा प्रदीप भाई ये स्टेबल बने तकरीबन हो ही गया होगा जी दस पंद्रह साल तो।
दस पंद्रह साल।
हाँ जी।
पर तब भी अभी ऐसे लगता है कि जैसे नए बनाए हैं ना।
नहीं, वो आगे वाली दीवार इसकी जो कुंडी है वो चेंज कर दी थी हमने तकरीबन तीन चार साल पहले, बाकी स्टेबल तो पुराने ही है।
हाँ हाँ। अच्छा, स्टेबल पुराने बने हुए, पर लंबे लंबे तो घोड़ा घोड़ी के हिसाब से ठीक है घूमने के हिसाब से।
हाँ जी हाँ जी। वो घूमने के हिसाब से ऐसा है कि सर्दियों में तो बाहर निकालने की प्रॉब्लम आती है जब ठंड ज़्यादा होती है, फिर नीचे गिल्ला कम होता है जब स्टेबल बड़ा रहता है तो।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
हाँ जी।
बाकी अगर जैसे हम बात करें, ये जो बच्ची हमने अभी कायनात दिखाई जो घोड़ी के साथ में, इसका दूसरा रिजल्ट भी आपके पास में ही है।
हाँ जी। हाँ जी।
तो हम जो लोगों को दिखा रहे हैं ये बच्चा है ना, क्या नाम है बच्चे का?
ये बच्चा जी, इसका नाम है तांबा।
तांबा।
हाँ जी।
इसका नाम तांबा क्या, बहुत भारी नाम रख दिया तांबा।
तांबा ऐसे रख दिया जी, अ, इसका कलर तांबे जैसा है, कुमेत कलर है, तो इसका नाम ही तांबा रख दिया।
हाँ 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 हाँ। इसका नाम ही तांबा रख दिया है।
हाँ जी।
तांबा कितने उम्र का हो गया अभी?
ये पंद्रह महीने का हो गया जी।
पंद्रह महीने का।
हाँ जी।
और कौन है इसका बाप?
इसका बाप है जी दिलबाग रनिया।
दिलबाग रनिया।
हाँ जी।
और मार्किंग
मार्किंग इसके भी पान ही है जी।
और कलर में क्या है ये?
कुमेत है जी।
तो यानी कि दोनों ब्रांड के बच्चे हो गए, यानी कि हैं, एक देवराज का और एक दिलबाग का है।
हाँ जी। हाँ जी।
तो देवराज दिलबाग मेरे को लगता है कि ज़्यादा पसंद है आपको, कैसे क्या? क्योंकि मैं जो देखने वाले लोग हैं उनको बता देता हूँ कि भाई के फार्म पे चार पांच तो दिलबाग के होंगे और दो तीन देवराज के होंगे, एक ही बच्ची है ना।
हाँ जी। देवराज की एक ही बच्ची है जी, यही वाली। हाँ जी।
तो देवराज दिलबाग अपने फेमस घोड़े हैं, कैसे क्या आपके लिए, लोगों के लिए?
भाई जी ऐसा है कि देव देवराज दिलबाग
वैसे तो देवराज दिलबाग आज इंडिया की शान है, पर आपके लिए कैसे घोड़े हैं वो?
भाई जी मेरे लिए अकेले के लिए नहीं, जितने भी लोग घोड़े रखते हैं उनके सबके लिए देवराज दिलबाग फेमस।
फेमस है। और मेरे को लगता है कि आज के टाइम में जो भी लोग घोड़ा घोड़ी रखते हैं उनकी सबों की इच्छा ये रहती भी है कि उनके फार्म पे भी एक दिलबाग और एक देवराज का बच्चा जरूर होना चाहिए।
हाँ जी हाँ। उनकी फर्स्ट। हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी। ये कोई बड़ी बात नहीं है जी अ, बोलने में कि दिलबाग और देवराज जैसा कोई भी घोड़ा नहीं है। बहुत अच्छे घोड़े हैं।
वो तो यार वो तो पूरे इंडिया को पता है, जब भी तो मेरे को लगता है लाइनें लगती है ना, लाइनें वहाँ लगती है जहाँ कुछ होता है, लाइनें वहाँ नहीं लगती जहाँ पे कुछ नहीं होता है।
हाँ जी। हाँ जी हाँ जी। हाँ जी हाँ जी। हाँ जी हाँ जी।
तो आपके पास में जैसे ये बच्ची की बात करें, बच्चे और बच्ची दोनों, तो है कोई सेल के हिसाब से?
हाँ जी।
ऐसा है प्रदीप भाई, अभी मेरे पास बच्चे
क्योंकि देखो मैंने इसलिए पूछा ना क्योंकि आजकल वैसे मैंने वीडियो में पूछना बंद कर दिया है कि बेचोगे कि नहीं बेचोगे, पर होता क्या है कि देवराज दिलबाग के बच्चे अधिकतर लोग लेने की इच्छा रखते हैं, है ना, इसलिए मैंने आपको पूछा।
<laughs> हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी। बच्चा बच्चा सेल करेंगे जी, बच्ची का तो अभी प्लान नहीं है।
अच्छा बच्चा, क्योंकि मेरे को लगता है बच्ची तो आधी रात में बेच लो, है ना।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
<laughs> बच्ची तो सोने की तरह है, है ना, क्योंकि ब्रांड का ठप्पा लग गया तो कभी भी बेच लो, पर बच्चे को बेचने में मेरे को लगता है हल्की सी मुसीबत आती है कि दिक्कत।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी। नहीं, जो अच्छे, जो अच्छी ब्लड लाइन के बच्चे हैं जी, उन उनमें तो कोई दिक्कत नहीं आती।
अच्छी ब्लड लाइन के होते हैं।
हाँ जी, जिनके मदर फादर अच्छे हैं उनमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती।
हाँ, हाँ। वैसे दिक्कत आ जाती होगी, है ना,
वैसे बच्चा बेचने में थोड़ी प्रॉब्लम आती है जी।
पर यह है कि थोड़ा सा अच्छा हो तो चला जाता है, पर ये हर बच्चा ऑस्ट्रेलियन बनता भी नहीं है ना, ये भी तो दिक्कत है।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी।
पर हर बच्ची बच्चा दे सकती है, ये ये कंफर्म है।
ये तो है। हाँ जी, हाँ जी।
चलो बाकी अभी
ऐसा है कि ये घोड़ी ने पहले जो बच्चा दिया था, अभी वो मिल्क टीथ में ही है, वो सिक्सटी फाइव प्लस हो गया।
सिक्सटी फाइव प्लस।
हाँ जी, मिल्क टीथ में ही है। ये घोड़ी ने जितने बच्चे दिए हैं बहुत बड़े साइज़ के बच्चे दिए हैं।
हम्म।
ये तांबा भी मेरे को लगता है कि ये सिक्सटी सिक्स के राउंड बनेगा, अच्छा घोड़ा बनेगा।
और बच्ची कितनी चले जाएगी?
बच्ची भी इसके बहुत हैवी है, बच्चे से भी हैवी बनेगी ये।
बच्चे से भी हैवी।
हाँ जी, हाँ जी।
चलो भाई साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आपने भाई इस वीडियो में भाई आपको हमने दिखाई थी AR2 घोड़ी और उसके भाई दो बच्चे।
हाँ जी।
बाकी नेक्स्ट पार्ट के अंदर भी हम आपको और भी घोड़ा घोड़ी दिखाएंगे और भाई से कुछ जानकारी लेने की भी कोशिश करेंगे। ओके, थैंक यू भाई।
Thank you जी।